दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी पाने के लिए YouTube channel all about medicine को Subscribe करें और साथ ही बेल आइकन दबाएं जिससे आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन। वेलकम फ्रेंड्स, सुस्वागतम दोस्तों। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Folic acid tablet के बारे में। जैसा कि सबको पता है pregnancy में दी जाने वाली अमृत medicine है ये। इसके बारे में जानेंगे क्यों ये pregnancy में दी जाती है, क्या क्या इसका रोल रहता है और pregnancy के अलावा इसका प्रयोग क्या क्या है, डोज क्या रहती है, इसके Side effects क्या है, इन सभी बातों को इस वीडियो में बताऊंगा। इसलिए वीडियो को पूरा देखें जिससे कोई भी जानकारी नहीं छूटे, क्योंकि दोस्तों दवाओं की अधूरी जानकारी बहुत ही घातक होती है। मैं हूं आपका दोस्त मोहित और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel all about medicine. चलिए आज फिर कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, वीडियो की शुरुआत में हम जानेंगे Folic acid क्या है। यह एक मानव निर्मित विटामिन बी है जो नेचुरली फोलेट कहलाता है। Folic acid हमारे खून में आरबीसी जो रेड ब्लड सेल होती है उसको बनाने के लिए जिम्मेदार है। साथ में गर्भ में पल रहे बच्चे की जो हेल्थ है उसको परफेक्ट रखने के लिए जिम्मेदार है। दोस्तों इसे कब लेना शुरू करें इसके बारे में जानते हैं। इससे पहले जान लेते हैं इसकी ब्रांड्स क्या है मार्केट में। ये Folvite, फोलीमेट, विटाफोल, एफ ए आदि नामों से आपको मार्केट में मिल जाएगा। इसके अलावा अपने जो जेनरिक नाम है Folic acid, उससे भी आपको आसानी से मिल जाएगा। जन्म के साथ जो बच्चे में कमियां होती है वो pregnancy के शुरुआती तीन से चार हफ्ते में होना शुरू हो जाती है। इसलिए Folic acid tablet को pregnancy की शुरुआत में या जब गर्भ धारण करना हो, pregnancy की प्लानिंग कर रहे हो, उस समय शुरू करना होता है, जिससे कि ये जो तकलीफें हैं पचास प्रतिशत अपने आप कम हो जाती है। और यह बच्चे के जो प्री मेच्योर बर्थ है, समय पूर्व जन्म होना है, उसको भी ये रोकता है। सामान्यतः Folic acid को pregnancy होने के एक महीने पहले रोज एक गोली खाने की सलाह दी जाती है डॉक्टर द्वारा, और इसकी जो मात्रा होती है चार सौ माइक्रोग्राम प्रतिदिन दी जाती है। Folic acid के बेनिफिट्स और यूज के बारे में जानते हैं, क्या क्या इसके बेनिफिट है और इसके यूज है। यदि पर्याप्त मात्रा में Folic acid शरीर में नहीं पहुंचता है तो बॉडी में जो न्यूरल ट्यूब होती है बच्चे की, जिसको तंत्रिका तंत्र और मस्तिष्क तथा स्पाइनल कॉर्ड को विकास करने के लिए जिम्मेदार रहती है, उसकी ग्रोथ नहीं हो पाती है, इसलिए pregnancy के दौरान Folic acid दी जाती है। और यदि Folic acid पर्याप्त मात्रा में दी जाए तो स्पाइनो बाइफिडा नाम से एक बीमारी है जिसमें बच्चे की स्पाइनल कॉर्ड, मेरुरज्जु जो होती है बैकबोन, वो ग्रोथ नहीं कर पाती और बच्चे में परमानेंट डिसेबिलिटी आ जाती है। उसको दूर करने के लिए भी Folic acid बहुत ही फायदेमंद है। साथ ही Folic acid को यदि नियमित रूप से लिया जाए तो एनसेफेली नामक बीमारी है जो बच्चे के मानसिक विकास को रोक देती है, कई बार बच्चे की मृत्यु भी जल्दी हो जाती है, इसे दूर रखने के लिए फायदेमंद है। और Folic acid pregnancy में पहले तथा pregnancy के दौरान जब दी जाती है बच्चे की प्री मेच्योर बर्थ को रोकती है, साथ ही बच्चे की वजन को ठीक रखती है और जो मिक्स कैरेज नहीं हो पाए, बच्चे पेट में नहीं मर जाए, उसको भी ये रोकती है। इसलिए pregnancy के दौरान folic acid लेना बहुत ही आवश्यक है। Folic acid का इसके अलावा जो प्रयोग है वो माउथ अल्सर में है। यदि सोर हो जाए आपके मुंह में, उसको ठीक करने के लिए folic acid प्रयोग में लाई जाती है। साथ ही anemia, जिसे हम खून की कमी के नाम से जानते हैं, उसको दूर करने के लिए folic acid बहुत ही उपयोगी है। और यदि शरीर में आपको थकान आती है, सांस लेने में परेशानी होती है, कई बार डॉक्टर द्वारा folic acid प्रिस्क्राइब की जाती है। इसके दोस्तों Side effects के बारे में अगर जानते हैं तो कॉमनली इसका Side effects किसी भी प्रकार का नहीं देखा गया है। फिर भी अगर कोई Side effects हो तो आप डॉक्टर को जरूर बताएं, अवगत कराएं, जिससे आप उससे निजात पा सकें। दोस्तों folic acid के बारे में ये वीडियो था जो शॉर्ट में कंप्लीट इंट्रोडक्शन मैंने आपको दे दिया है। बहुत ही काम की दवा है pregnancy में। यदि प्रेग्नेंट हैं या pregnancy प्लानिंग कर रहे हैं तो इस दवा को आप जरूर लें। और यदि वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा Share करें और लाइक करना नहीं भूलें। अभी तक आपने इस चैनल को Subscribe नहीं किया है तो अपने ALL ABOUT MEDICINE चैनल को Subscribe करें, बेल आइकन दबाएं, जिससे आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन दवाओं के बारे में मिलते रहें। आप थे अपने दोस्त मोहित आदिश के साथ और देख रहे थे अपना यूट्यूब चैनल ALL ABOUT।